चक्क वियूं यह चक्क वियूं बढ़वान बुद्ध का एक नाम है चक्क वियूं यानि कि जो चक्क के ग्याता है बाद में इसको चक्क वियूं किया गया यानि कि यह एक घेरा बंदी करके ऐसा बताया गया मगर असली जो है वो चक्र वियू है वियू का मतलब होता है ग्याता जानकार और चक माने जो चक्र की जानकारी धम चक्र की जानकारी उन्होंने ली थी उसकी वएसे उनको चक्र का ग्याता बोलते है चक्र वियू बहुत प्रमुक नाम है भगवान गुद्ध के हजारों नाम है उनमेंसे एक नाम क्योंकि धम चक पवत्तन दिन आता है धम चक पवत्तन दिन होता क्या है भारत में जुलाई के महिने में या अगर पुराने पाली के हम जो नाम है महिनों के महा के तो उसमें आसार रह, आसार रह बोलते हैं, आसार माने तो होता है भहुत घंगोर बारिस, और आसार रह का मतलब है कि वो महिना जिसमें घंगोर बारिस होती है, वो आसार में आती है, तो आसार में जब पूरन चंदिमा होता है, पूरन चंद होता है, पूरन चंद होता है, य के लगातार तीन महने तक भिक्कु सारे के सारे वसावास करते हैं और चोथे महने में वो अपने समय के नुसार, अपने काम के नुसार पवार्ना करते हैं दुबारा पढाने के लिए निकल जाते हैं पूरे डेस के अंदर तो इस दिन का इतना महत्व पूरे विस्व में क्यों है धम चक परवतन दिवसोका या धम चक परवतन या धम चक परवतन दिन इसको कुंडली जागरन दिवसी बोलते हैं उस दिन कुंडली जागरत होती है या इसको गुरु भी बोलते हैं गुरु वार का दिन या गुरु पूर्णिमा भारत में आज के समय में ये गुरु पूर्णिमा के नाम से मशूर है क्योंकि जगत गुरु जो रहे हैं पूरे विस्व में वो सिर्फ एक बुद्ध है क्योंकि बुद्ध सारे जगत में वो जानकारी लेके आए जो जानकारी पहले से थी नहीं और जो जानकारी आज तक बदली नहीं और संभबत है जब तक मनुस से रहेगा तब तक वो जानकारी बदलेगी नहीं क्योंकि उन्होंने सारी जानकारी मनुस से के सुख और दुख से सम्मंदित और उसका जो सौफ्ट्वेर है और जो उसका हार्डवेर है यानि जो उसका सरीर उसका हार्डवेर और जो उसका मन है उसका software और जो उसका processor है उसका brain इसके वारे में सारी जानकारी उन्होंने खोजी थी और उन्होंने कहा था कि मैं एक सब्द भी बहार का नहीं बताऊँगा जो मैंने अनुभब किया है वह मैं बताऊँगा वही उन्होंने जीवन पर बताया इसलिए वो जानकारी कटती नहीं है उस जानकारी को बदल-बदल के लोगोंने mix करकर के अपने नाम से दाय मैं चीज़ उसमें डाल डूल के और यहां तक कि भारत के अंदर बुद्ध की सारी सिक्षावों खतम करके उस सारी जानकाली को अपने नाम से लोगों ने पजशित किया, उसका इस्तमाल किया राज भी कर रहे हैं, वो अलग बाद है, इस से बुद्ध को कोई फरक नहीं पड़ता तो ये जो धम चक पवत्तन दिवस है, इसलिए इसको गुरु पूर्णमा या आसारी गुरु पूर्णमा से या आसारी गुरु पूर्णमा भी बोलते हैं, और ये सभी लोगों में बड़े धूम दाम से मनाई जाती है आप भी उस दिन जो आपके गुरु हैं, चाहें वो भिकुनी हैं, चाहें भिकु हैं, चाहें कोई टीचर आपको पढ़ाता है या जो टीचर से आपको लगता है, कि इसने आपको बहुत अच्छी तरह से बिना भे disg़ भाव के पढ़ाया है, वो है या जहाँ से आपने सिक्षा लिए है या जो आपकी माता पिता भी गुरू होते हैं आप उनका अगर आप वर्चुल में जाना चाहेते हैं जैसे आज के समय में जो चल रहा है वर्चुल का तो आप उनका फोटो या उनके लिए दो सब्द या उनके लिए एक वीडियो बना कर फेस्बुक पे वार्टसप पे या जहां भी आप डाल सेके हमाँ डालें उनको टेलीफोन करके उनको धन्यवाद करें और पूरी दुनिया को बताएं कि आप अपने गुरुओं का कितना सम्मान करते हैं दरसल भारत जो रही है वो जगत गुरु भगवान बुद्ध की भूमी रही है और पूरी दुनिया में इसी नाम से जाने जाती है और कोई नाम पूरी दुनिया में भारत के लिए चलता ही नहीं है Light of Asia जो बोलते हैं वो बुद्ध को ही बोलते हैं बुद्ध के हजारों नाम हैं कुछ मैंने बताए कुछ मैं और आगे बताँ हैं जारों ही हैं और सारी दुनिया के लगा लेंगे तो उससे भी ज़्यादा है तरसल भगवान बुद्ध ने जब वैसाख पूर्णिमा के दिन उस ब्रक्ष के नीचे जो बाद में ब्रक्ष या बोधी रुख के नाम से फेमस हो गया पीपल का पेर तब तक पीपल के पेर की कोई मानेता नहीं थी मगर भगवान बुद्ध उसके नीचे बैठे और वहां उन्होंने बोधी को ग्यान को प्राप्त किया क्या ग्यान प्राप्त किया बड़ा सिंपल सा ग्यान उन्होंने प्राप्त किया या दूसरे के सरीर में या पराणी में उसको कैसे अनेलिसस कर सकते हैं तो सारा उनोंने सीखा और तीसरा उनोंने ये सीखा जो सबसे important था कि human का software और human का hardware यानि कि मन और सरीर आपस में interlicht कैसे हैं और कैसे काम करते हैं कैसे material चुपकता है कैसे दुख सरीर में आता है क्योंकि दुख वो जानते थे कि कहीं बाहर से नहीं आता है अगर आता तो दिखाई देता तो जाता भी कैसे है दिखाई देता नहीं सुख कैसे सरीर में रहता है और कैसे छिप जाता है पता नहीं चलता तो दुख की जो वेदनाएं आती हैं, सम्मेदनाएं आती हैं वो अचानक टेलीफोन सुनके या ख़वर सुनके या कोई घटना सुनके हमारे मन में आ जाती हैं तो उस समय भगवान ने यही देखा कि कोई मुझे अगर अपसर्द बोलता है तो मेरे अंदर दुख की वेदनाएं आती हैं, कोई मेरी परसंसा करता है तो सुख की वेदनाएं आती हैं आखिर काम कैसे करता है, अगर वो काम करना जान लेंगे तो फिर वो उसको निकाल भी सकते हैं उल्टे उनी को धंका रहे थे, हम तुझे खतम कर देंगे देखेंगे, भगवान बुद्र ने बहुत शान्ती के साथ में और बहुत ही साधना दर्ड तपस्चा के साथ में बैठे बैठे उनको डिलीट किया उसको मारसेना बोलते हैं, देख पुत मारसेना सारी बुराईयों को जो वाइरस के नाम है उस ग्यान को प्राप्ट करने के बाद में भगवान बुद्र ने साथ हप्पे तक, यानि बैसाक पुर्णमा की राथ से लेके साथ हप्पे तक सासत्य औरणचाज, यानि एक कम पचास, 49 डेस, 49 डेस तक ये चेक किया के वास्तम में मुझे हुमन के सोफ्वेर गया और हुमन के हार्डवेर की जानकारी हुई या नहीं हुई क्योंकि बात ये थी कि इससे ज़्यादा जानकारी कोई और जानता नहीं प्रत्वी पे और जहां-जहां उन्होंने छैसाल लोगों से सीखा, उन्हें भी दिन जानकारी थी नहीं, वो तो सारा वहां से सीख के आ चुके थे तो बताए कौन के जो सीखा है वो है क्या, जानतारी कहां से मिले के जो जानतारी प्राप्त की है वो सबसे परम है, उस्तम है, मनुष्या के बारे में है तो साथ हपते तक वो चेक करते हैं कैसे चेक करते हैं देखा गिए दुखाया है तो उन्हों देखा दुखाया है क्या दुख डिलीट हुआ देखा डिट हो गया देखा कैसे चीज़ें काम कर रही हैं तो लगाता साथ हपते तक वहाँ उस पेड़ के आसपास में अलग-अलग जगा बैठ कर उसे अपने आपको चेक करते हैं और साथ हफते में जब उनको यकीन हो गया कि अब वो हुमन के सॉप्टर की सारी चीद जानते हैं फाइल को एंटर भी करा सकते हैं और फाइल को डिलीट भी कर सकते हैं तो उन्होंने कहा कि अब मैं सम्यक्सम बुद्धी वाला हो गया यानि कि सम्यक्सम बुद्ध हो गया सही और पूरा जानकार हो गया सम्यक्सम बुद्ध का मतलब होता है सही और पूरा जानकार व्यक्ति तो वो सम्यक्सम बुद्ध हो गया तो उन्होंने लगा कि इतना जो गहरा ग्यान मुझे मिला है क्योंकि साध्राणाब विक्ति तो इसको समझ नहीं पाएगा तो किसी को समझाना तो है क्योंकि इसको फैलाना है तो वो अपने जो दो गरू थे उन गरू के पास में ढूनने के लिए चल पड़े तो वो अपने गुरूओं के पास चल पड़े तो उन्होंने सबसे पहले जो अपने गुरू थे आलार कालाम आलार कालाम के पास में जाने के लिए देखा मगर उनको जानकारी मिली के आलार कालाम अब दुनिया में नहीं रहे तो दूसरे थे उनके गुरू उद्दक रामपुत उद्दक रामपुत के पास जाने के लिए जब वो चले तो उन्हें जानकारी मिली कि उद्दक रामपुत भी नहीं रहे दोनों ही उनके पीचर रहे हैं, दोनों की जागे नोंने सीखा है मगर जितना उन गुरू को आता था उतना वो सीख गए थे और सीखने के बाद ये पता चला कि दुख तो अभी दूर हुआ नहीं है वो वहां से छोड़के फिर आ गया गया तो उन्हें कहा कि अब ये किसको बताया जाए किसको समझा जाए तो उन्हें याद आया जो अपने पांच साथी थे जो महानाम, वप, असजी, कॉडिन ने और भद्धी है ये पांचों साथी के बारे में पता किया कि वो किस ओर गए हैं, किस दिसा में गए हैं जानतारी हुई कि वो बनारस में गए हैं या सिंगपूर, या वारानसी, या इसी पतन मिगदाय, उस समय इसी पतन मगदाय बोलते थे इसी पतन किसली है, इसी माने, जो इसी होते हैं, जो जानका लोग जहां साथना पर पच्छना करते हैं, उनको इसी बोलते हैं पत्तन का मतलब है कि वहां जो रिवर बह रही है उसका पार्ट तो इसी पत्तन और मिगदाय का मतलब है जो मिरग है वहां दोड़ते हैं तो मिरग दोड़ने वाली जगे को इसी पत्तन जहां बोलते थे वहां वो मिलेंगे तो उस रास्ते पे जाते हुए किसी ने उनकी जान और 14-15 दिन लगातार चलते रहे तो वहाँ पहुँचें। पहुँचने के बाद में एक बड़ा अजीव सा द्रस्से हुआ कि जो उनके पांचों साती थे। उन्हें तो पता नहीं कि ये सम्मेकसम बुद्ध हो गए हैं या पूरी जानकारी हो गए हैं या दुखों को मुक्त करने का रास्ता पता कर लिया है या ये दुखों से मुक्त हो चुके हैं वीतरागी हो चुके हैं वीतकामी हो चुके हैं तो उन्होंने तो ऐसा ही वैवार कि जैसे कि वो छोड़ के आये थे और क्या छोड़ के आये थे, क्या उनके मन में थी कि ये जो सिद्धत गौतम है ये नाला एक आदमी है इसने साधना पूरी तरह से नहीं की ये तो जोड़ू और बटोरू है जोड़ू और बटूरू का मतलब है कि खाना जोड़ने वाला और सामान इखटा करने वाला है तो वो छबी उनके दिमाग में थी तो पांचो ने ये प्रण किया कि सिद्धत गौत्म जो हमारे पास आएगा तो हम इसकी तरफ ना देखेंगे ना हम बात करेंगे और जो ये पूछेगा हम देखेंगे उससे में क्या होता है पांचो ने निर्ने किया मगर जो सिद्धत गौत्म यानि जो भगवान बुद्ध जब आ रहे थे तो उनकी चाल में और उनके विक्तित में इतना गजब का आकशना आ चुका था बुद्ध होने के पांचो अपनी बात पर रुक नहीं पाए कोई तो उनके लिए बैठने के लिए श्टूल लेके आया कोई उनके लिए पैर के नीचे रखने के लिए छोटा श्टूल लेके आया कोई उनके लिए पानी दोने के लिए पानी लेके आया कोई पैर का धोवन जहाँ पानी बहता है वो वर्तन लेके आया कोई तौलिया लेके आया भगवान बुद्ध ने सबसे पहले अपने पैर धोई पैर धोए पैर धोते समय उन लोगों ने उनको यानि भगवान बुद्ध को जो कहा वो आवुस कहके या नाम लेके बुराया तो भगवान बुद्ध ने कहा कि आप मुझे आवस ना कहें आवस का मतलब आयुसमान और मेरा नाम भी ना लें क्योंकि अब मैं उस नाम का व्यक्ति नहीं रहा अब मैं सिद्धत गौतम नहीं रहा अब मैं बुधी प्राप्त हो गया बुद्ध हो गया हूँ तो आप मुझे सम्यक्सम बुधी प्राप्त बुद्ध कहें या तथागत कहें या भंते कहें तीन वार उन्होंने ऐसा कहा उसके बाद मैं उन्होंने कहा कि मैं सचमुर्ष में बुद्ध हो गया हूँ बर इससे पहले एक कहानी और भी हुई क्योंकि भगवान बुद्ध ने पहली बार अपने आपको बुद्ध जो बताया था वो किसको बताया था उरेवेला में एक उपक आजीवक मखली गोसाल का सिस्य था उसका नाम उपक था वो जब बुद्ध को देखा उसने तो उसने बुद्ध को देखे कहा कि आवस तेरी इंदिया, इदिया मतलब सैंसिस तेरे सैंसिस तेरी इदिया तो बड़ी शान्त है यानि कि आख है, नाख है, कान है, जो चेहरे पे चपलता आती है, हाथ परों में चपलता आती है वो तो बहुत शान्त है, सादू होगी है बलकुल सुद्ध हैं और परिसुद्ध हैं, चमक रही है तेरा गुरु कौन है और तो किस धम को मानता है भगवान गुद्ध ने उत्तर दिया मैं सबको पराजित करने वाला, सबको जानने वाला हूँ सभी धर्मों से अलग हूँ, सभी धमों से अलग हूँ सर्वत्यागी हूँ, यानि सबको त्याग चुका हूँ, छोड़ चुका हूँ तश्रा के छैसे मुक्त हूँ यानि जो तणहा है जो क्रेविंग है उसका जो नुकसान होता है उससे मुक्त हूँ मैं अपने आपको जान कर उप्देश करूँगा यानि मैं अब जो उप्देश करूँगा लोगों को देश ना करूँगा प्रीच करूँगा बताऊँगा और जो मैंने सरीर में जाना है अपने आप में उसको देखके बताऊँगा उसी को बताऊँगा मेरे जैसा कोई विद्वान नहीं है यहां कोई नहीं है इस अर्थ पर जो मेरे जैसा विद्वान हो जो अपने आपको जान चुका है और मेरा कोई आचार है, कोई teacher भी मेरा कोई गुरू भी नहीं है मैं अपना गुरू खुद हूँ देवताओं सहित भी कोई मेरे समान इस जगत में नहीं है देवताओं का मतलब जो अच्छे लोग होते हैं काम करते हैं, उसे जिसने सबसे अच्छे काम की हैं उससे भी अच्छा कर कोई है, तो अभी जगत में मैं उन सबसे अच्छा हूँ कोई मिरे समान नहीं है, और मैं संसार में अरहत हूँ, अरहत का मतलब कि मैं जीते जीते दुखों से मुक्त हूँ अब मुझे कोई दुख नहीं है, कोई बुराई नहीं है अब पूर उद्देशक हूँ इससे पहले किसी ने जो देशना नहीं दिया वो देशना मैं देता हूँ मैं एक सम्यक संबुद्ध हूँ मैं शांती और निब्बान को प्राप्त हूँ और निब्बान का मतलब है निब्बान यानि जिसकी तरकस में कोई वान ना रहे कोई तरशना ना रहे, कोई दुख ना रहे तो कहते हैं कि मैं निब्बान प्राप्त हूँ या मेरे पास कोई दुख नहीं है धम का चक्का गुमाने के लिए कासियों के सहर में नगर में जा रहा हूँ यानि कि धम का चक्का धम का परवत जो धम का परवतन करने के लिए चक्को को चक्क को घुमाने के लिए धम को सिखाने के लिए अपने पांच साथियों के पास कासियों के नगर जा रहा हूँ इस अन्दे हुए लोग मैं अम्रत दुन्दुभी बजाऊंगा और वो कहते हैं कि यह जो अन्दा लोग है, जहां लोग पाप इखटा कर रहे हैं इसमें मैं दुन्दुभी बजाऊंगा अम्रत पद्गी यानि कि मैं धोल बजाऊंगा सच्चाईगा और लोगों को सच सिकाऊंगा ताकि लोग अम्रत को प्राप कर सके तो वो जो सिस्य है, उपक है वो कहता है आवुस तू जैसा डावा करता है उससे तो तू अरंत जिन लगता है यानि जो तूने बताया है ये तो सारे कुण जिन के हैं जिनका मतब है जीते हुएगे जिसने अपने आपको जीत लिया है उसको जिन बोलते है पाली में तो मेरे जैसे आदमी भगवान बुद कहते हैं मेरे जैसे आदमी जिनके सारे चित मैल यानि जो चित के मन के मैल हैं जो खतम हो चुके हैं जिसमें सारी बुराईयों को जीत लिया है उपक, तो जिन ही होते हैं, मैं जिन हूँ, तो कहते हैं कि हो अच्छी बात है, ऐसा कहे कि उपक चला जाता है, भगवान बुद्ध वहाँ अपना परिचेस पर कार देते हैं, तो ये जो पांच उनके साथी हैं, ये पांच उ साथी जब यकिन नहीं करते हैं, तो भगवान बुद्ध उनको कहते हैं, क्या तुमने मुझे पहले कभी इस बात का दावा करते हुए देखा, या इस तरह की बात करते हुए देखा, जो मैं आज कर रहा हूँ, कि मैं सारे दुखों से मुक्त हूँ, और मैं दुखों से मुक्त कर तो आपको भी लाग हुआ क्योंकि मैं इसको जान चुका हूँ और मैं हो चुका हूँ तो सबसे पहले जो कॉडिन है उसको यकीन आता है और वो पांचो इस बात को यकीन करते हैं वहाँ पर भगवान बुद्ध उनको पहला धम का उपदेश देते हैं जो पूरी दुनिया में धम, चक, पवत्तन के नाम से धम यानि जो प्राकरती नीम है वो चक माने उनका चक्र, पवत्तन माने जो चालू हु रहता है और दिवस माने उस दिन दिर्श यानि उस दिन से ज परिशानी आती है यानि जो दुख बताते हैं फिर उसका रास्ता बताते हैं ये सारी बातें को मिलाकर बारा हैं जो बताते हैं तो सबसे पहले चाल आरे सब्तों में क्या कहते हैं वो कहते हैं कि दुख है दुख का कारण है दुख के कारण का निवारण है और दुख के कार कारण का निवारण है और निवारण का मार्ग है ये चार नोबल टूथ है अरिय सच्च बोलते हैं अरिय सच्च क्यों बोलते हैं क्योंकि ये स्रेष्ट सच्च इसलिए आते हैं इनको जो जान लेता है वो व्यक्ति स्रेष्ट बन जाता है अरिय बनना सुरू हो जाता है और जो इनको नहीं जानता है वो अनर्य रहता है वो सृष्ट रही रहेगा क्योंकि जब आप समस्या को जानेंगी नहीं तो आपको ये नहीं पता कि करना क्या है फिर तो जो कर रहे हैं वो करते रहें तो सबसे पहले भगवान बुद्ध जो घर छोड़ा था, जो घर को छोड़े थे, वो इसलिए तो छोड़े थे, कि दुख है, और दुख का कारण उन्हें समझ में नहीं आया, कारण समझ में नहीं आया, उसका मार्ग समझ में नहीं आया, उसका रास्ता नहीं आया, तो जो अलार कराम के यहाँ जब वो गए थे और उन्हें मेहनत की थी तो वहाँ उन्होंने दुख का कारण है, कारण का जो मार्ग है, मगर मार्ग का कैसे प्राप्त करेंगे यह नहीं समझ में आया उनको, बस इतना ही वहाँ तक पता चला, तीन बातें दुनिया में सब बताते हैं, दुख है, दुख का कारण है, कारण का निवारण है, मगर निवारण का मार्ग कोई नहीं बताता, और करके तो कोई दिखाता है नहीं है, भगवान बुद्धु पहले ऐसे जगत गुरु हुए, जिन्होंने निवारण के मार्ग को नाकेवद सीखा, बरन लोगों को जगे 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 साफ करके सिखाया भी और उस जगे को वहाँ लोगों ने विहार बोला और इतने वहाँ विहार बने कि उस जगे का नामी विहार पड़ गया मगत से तो वो प्रैक्टिस करा रेते हैं 45 साल तक वो यही काम करते रहे कि लोगों को निवारन का मार्ग सिखा दे रहे ध्यान, तबसना, विपसना वही जो परियत्ती है परियत्ती माने जो जो सिख्षा है वही परियत्ती नों नहीं यहां दी और फिर पटी-पत्ती की यानि कि उनको सिखाया भी वहाँ वो बाद में सारे-सारे पांचों के पांचों के साथी अरत होगी तो क्या रासा था जब वो कहते हैं कि दुख है, दुख का कारण है कारण का निवारन है, निवारन का मार्ग है वो जो मार्ग है उसको आठांगिक मार्ग बोलते हैं उसको बोलते हैं आठांगिक मार्ग जहां आठ मोर आते हैं आठ फोल्ड या आठ मोर या आठ वक्त राते हैं वो आठ अंगो का मार्ग है उसको तीन मार्गों में तीन चीजों के अंदर जोड़ा गया है सील, समाधी और प्रग्या सील, समाधी और पैया पैया और प्रग्या एक ही बात है पईया बोलते हैं पाली में प्रग्या बोलते हैं संस्कारित भासा में और सील बोलते हैं यहाँ पर सील का मतलब है जो संसार वाला से है उससे सील बना हुआ है शील नहीं बोलते हैं सील समाधी और पईया या प्रग्या तो सील समाधी प्रग्या को आठ भागों को उन्होंने तीन भागों में तोड़ा और तीन भागों में करके उन्होंने बताया कि कैसे कैसे व्यक्ति अगर करेगा और क्या क्या चीज आती है जिससे कि वो निबान को प्राप्त कर सकता है जिससे वो मुख को प्राप्त कर सकता ह और यही वो रास्ता है, यही वो आठ नियमों का, आठ अंगों वाला मार्ग है, जिससे व्यक्ति अपने सारे दुखों से मुक्त होके निबान को प्राप्ट कर सकता है, सौलवेसिन को प्राप्ट कर सकता है, केवल्ले को प्राप्ट कर सकता है, मुक्त को प्राप्ट कर सकता ह और अचूत पद को भी, यानि अचूत पद का मतलब है, जिसको कोई छू ना सके, जो सबसे उंचा हो, उसको अचूत पद बोला हुआ है, अचूतं बोला हुआ है वैसे, अचूतं पदंग या अचूतं ठानंग, तो जो अचूत पद है, संस्काइट भासा में उसको अचूत बोलते हैं यानि कि अंटचेबल जो पोईशन है और वही लोग बाद में अंटचेबल हुए और यही वो रास्ता है जिसको उन्होंने कहा कि ये मध्यम मार्ग है और मध्यम मार्ग को बोला मझ्जम मझ्जम बोलते हैं या मझ्जम या मझ्जम मार्ग और जिन लोगों ने ये मज्ज मार्ग या मज्ज मार्ग या मज्ज मार्ग अपनाया उनी को माजी बोलते हैं यानि बिहार के अंदर जितने भी माजी है वो मज्जम मग जो है या जो मज्जम मार्ग है जो मज्जम मार्ग है उसका पालन करने वाले लोग रहें बुद्ध के मा जी है, तो यह जो दुख पिटिपदा गामनी मार्ग है, यानि यो दुख के पिटिपदा जो दूर कर देता है गामनी मार्ग है, इन बहुत सारे नाम इसके चलते हैं, और इसे मार्गे चलते हुए भग्वान बुद्न ने जो पहला महाउपते वो पूरी दुनिया में जगत में फेमस हो गया और वो जगत गुरु के नाम से आता है क्या है वो सील, समाधी और प्रग्या तो सबसे पहले मज्यम मार्ग क्या है बेसिकली जो मध्यम मार्ग है और मज्यम मार्ग है वो है क्या मज्यम मार्ग और मध्यम मार्ग का मतलर है भगवान बुद्र ने जो बताया और जो खोजा वो कहते हैं कि एक मार्ग तो ऐसा है जो चमतकार पे आधारत है जो ये मानता है कि सब चीज चमतकार के आधार पे होती है और कोई चमतकारिक सक्ति इनको करती है सारी दुनिया को चलाती है, सारी दुनिया उसे काम करती है, सारी चीज़ें उसे चलती है एक मार्ग तो यह है, और दूसरा मार्ग यह है, जो ही लोग कहते हैं कि कोई चमतकारिक सक्ती नहीं है ये काम जितना भी है बिना चमतकारिक सक्ती के हो रहा है वो चमतकारिक सक्ती में यकिन नहीं करते है मगर चुकी काम हो रहा है और चमतकारिक कोई कर नहीं रहा है इसलिए जो उन्होंने देखा और जाना उसको उन्होंने मध्यमार कहा उन्होंने कहा कि अरे ये जो काम जितना भी हो रहा है इसको कोई चमतकारिक सक्ती नहीं कर रही है और ऐसा भी नहीं है कि ये बिना कारण के हो रहा है ये जो कारण से हो रहा है और लगातार कारणों से हो रहा है इसको हितु वाद उन्होंने कहा कारण वाद कहा माचिस की इतली राक में बदन जाती है, राक पेड़ों में चली जाती है, पेड़ से पौधा बन जाती है, पेड़ से पेड़ बन जाती है, पेड़ से पिर तना बन जाती है, तने से फिर वो तना काटते हैं, तना काटके फिर वो माचिस की इतली दुवारा से बन जाती है, यानि एक दूसरे से जुड़ी हुई है और बन रही है इसमें ना चमतकार है और नहीं यह ऐसा कह सकते हैं इसको कि यह बिना कारण के हो रही है यह जो हितुवा जो कारणवा जो डिपेंडेंट और जियर्शन या रिजल्ट कॉजन इफेक्ट जो इन्होंने बताया वो मध्ध्यम मार के नाम से फिमस को है मध्यम मार का मतलब कोई ऐसा नहीं है कि दो इधार है और दो इधार है और बीच में हमने कह दिया कि यह मध्यम मार के मतलब है कि जो लोगों ने आती कहा कि कोई चमतकारी सकती कहते हैं और कुछ लोगों ने कहा कि इसका रिजन पता नहीं है जो ये कैसे होता है कैसे नहीं होता है उस मार्क के बीच का मार्क निकलकलाए और आज तक भी दुनिया वर के साइंटेस्ट उनकी बात के आधार पे चलते हुए उनका जो अभी धम है जो उनुने माइंड का और बॉडी का रिलेशन बताया उसके आधार पे चलते हुए जो आर्टिफिशल इंटेलिजेंस से उस पे काम करते हैं इसी मार्को अरिय अठंग एक मार्क बोलते हैं यानि कि स्रेश्ट आठंगो वाला मार्क बोलते हैं इसी को अठकता बोलते हैं इसी को अठमी बोलते हैं क्योंकि आठ दिन तक इसका पाठ कराते हैं और उस दिन खास तोर से बुद्ध बिहार आते हैं क्योंकि उस दिन अठ मी होती है तो अठ जहां भी आपको लगेगा वो नाम फेमस इसलिए है क्योंकि भगवान बुद्ध का जो ये आठ हंगो वाला मार्ग है ये पूरी दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा विख्यात है बहुत ज़्यादा सुविख्यात है बहुत ज़्यादा ये प्रमुख है बहुत ज़्यादा फेमस है बहुत ज़्यादा माना जाता है क्या है ये मार्क सबसे पहले आता है इसमें सील समाधी पैयां के अंदर सील आते हैं सील किसको कहते हैं सील कहते हैं सदाचार को आच्रा को जो हम morality अपनाते हैं तो सील के अंदर जो हम काम करते हैं यानि कि जो बोलते हैं जो सोचते हैं और जो हम करते हैं वो काम हमारा ऐसा होना चाहिए जो सम्यक हो प्रोंकि भगवान बुद्ध ने आठों अंगों के अंदर सम्यक लगाया हुआ है सम्यक क्या मतलब सही जैसे चाकू अगर होगा घर के अंदर तो उसका एक इस्तमाल है किसी का पेट फाड़ना और एक इस्तमाल है तर्बूच का पेट फाड़ना तर्बूच का पेट फाड़ना सम्यक है सही है राइट है और किसी का पेट फाड़ना ये असम्यक है ये रोंग है और ये पाप है इसलिए भगवान बुद्ध ने कहा है कि हर जो ग्यान है, जो सारी विज्जा है, सारी एजूकेसन है, उसके दो मिनिंग होता है हम ऐसा, एक होता है सम्मा और एक होता है सम्मा और एक होता है सम्मा, यहां सम्मा अस्तमाल किया गया यानि राइट, तो सबसे पहले आता है और करम के अंदर, माइंड के अंदर, और जो आपकी स्पीच के अंदर, जो आपके वर्क है उसके अंदर, जो सही काम सब लोगों के लिए होता है, उसको सील बोलते हैं, तो यहाँ जो सील है सबसे पहला, वो कहते हैं सम्मा वाचा, सम्मा वाचा, सम्मयक, बच्चन या राइ बाते हैं और एक बेकार की फिजूल की जो भकवास है वो नहीं करनी है यानि कि हर एक मनुस्य को इतने भी प्रत्वी पर मनुस्य हैं उनको चार बातें नहीं करनी है जूट नहीं बोलना है जूट का जो वीडियो है बहुत बड़ा मैंने बनाया हुआ है वो आप देख लें जो जिसमें मुसा वादा वेरबनी करके सील है, उसमें सारा विस्तार से बताया गया है, एक उसमें भकवास और जो कटू बचन हो नहीं करने है, एक पकवास नहीं करने है और एक चुगली नहीं करनी है, यह चार बातें आती है वचन से, यानि कि मुह से यह चार बातें आपन नहीं करनी है, यह आता है सम्मा वाचा राइट स्पीच में फिर आता है सम्मा कंम दंग या सम्मे कर्म या राइट कंड़क्ट, जो कंड़क्ट है आपका वो बल्कुल राइट होना चाह 있는데 जो कर्म है आपका, क्योंकि आभी तो आप मुह से प्राणी की हत्या चोरी वेबचार और नसा यानि प्राणी हत्या नहीं करनी है वेबचार नहीं करना है चोरी नहीं करनी है नसा नहीं करना है ये पांच सील में से चार सील पहले ही मैं बता चुका हूँ आप देख लें एक गंटे का आदा आदा गंटे का मैंने बहुत अच् करना है तो ये आपके आते हैं सम्मयक कम मंत में यानि कि ये आपके सही काम में आते हैं कि आपने ये काम नहीं करना है इन काम को करेंगे तो सम्मयक कम हो जाएंगे फिर आपके पाप नहीं जाएंगे फिर दुख आपके पास आएगा फिर आता है सम्मा आजीवो जो सम्मा आजीवो है सम्मा आजीवो का मतलब है राइट लाइवलिहोड यानि के सम्मयक आजीवी को आजीवी का जो हम खाने के लिए कमाते हैं और काम करते हैं वो हमारा सम्मयक और सही होना चाहिए अब कोई व्यक्ति कहे कि मैं अपने घर का पालन करता हूँ और मैं पैसा कहीं से कमा कीलाऊँ मिरी तो जुम्माडारी है ऐसा नहीं है अगर आपको सही तरह से कमाचे के से नहीं कमा कलाइंगे तो वो पैसा आपको परिवार को पालने की वज़ाए खतम कर देगा उस समय पांच चीज़ों के लिए मना किया है अभी तो वो बढ़ गई है पांच चीज़ें कौन कौन सी है हत्यारों का वैपार है जो प्राणियों को मारने के लिए हत्यारों का वैपार करता है सबजी काटने के लिए चाकू का करे वो बैपार में नहीं आता खराब में अगर जानवर का जो नियार है जो भोजन का काटने के लिए गंडासा है या फसल काटने के लिए जो गंडासा है या जो खुरपी है या जो जो भी चीज़ है दनाती है वो अहत्यारों में नहीं आती क्योंकि वो सम्मेक उसका इस्तमाल है मगर अगर प्राणी को मानने के लिए जैसे तीर है उस सम्मेक इसाब से या तलवार है या कोई ऐसा चीज बनाई या आपने जिससे जानवार या कोई मनुझ से माना जाए या कोई बड़ा चाकू तो वो अवैद है यानि कि वो सम्मेक आज इभी का में नहीं आता उसका आपको नुकसान होगा दूसरा आता है प्राणीों का व्यापार यानि प्राणीों का व्यापार नहीं करना है आपने गुलाम नहीं खेदने हैं बेचने नहीं है आपने कोई जानवर को नहीं बेचना है आपने अपने घरवानों को कहीं कोई मजदूरी की ऐसे नहीं रखना है कि जैसे बेचतिया हो या उनको कहीं आप फसा के चले आए या गुलाम बना के चले आए तो प्राणी को किसी तरह से ब्यापार नहीं करना है न यानि नसे की किसी चीज को ना उगाना है, ना पैदा करना है, ना खेदना है, ना बेचना है, ना उसकी मजदूरी करना है, ना उसमें जाना है, कोई involvement, नसे के किसी काम में नहीं करना है, एक है विसका व्यापार, यानि कि विस मनुस्य को प्राणी को मारता है, ऐसे किसी व्य ब्यापार को नहीं करना है ना इसको होने देना है ये पांच ब्यापार उस समय बताए थे अभी तो बढ़ गए हैं अभी तो जैसे टीवी रेडियो पर जूट बोलने का हैं आप कितना जूट बोलते हैं टीवी रोड पर तो आज की समय में ये जो टीवी है टेलिविजन है जो रेडियो है ये ब्रोड कास्टिंग है ये जितना जूटा ब्यापार करते हैं ये जूटी इन्फोर्मिशन चलाते हैं ये ब्यापार समय का आज इवी नहीं है एक है मत को खरिदने बेचने का जैसे पहले मत नहीं खरिदे बेचे जाते थे आज के समय में लोगों को मत क वो खरिदना बेचा जाता है कभी भी किसी के मत को नहीं खरूदना चाहिए क्योंकि उसका मत फिरी होता है उसका जो वोट है वो फिरी होता है उसकी जो एक्छाय वो फिरी होती है आप उसको दवाब में पैसा दे कै citizen खर्यद लें यहां उसने अपना मत डाला है, उस मत को बाद में अपने हिस्से के लिए मोल लें या अपने हिसाब से उस जो मतदिखार यूज करके जिसको आपने बनाया है, उसको आप अपनी तरफ कर लें वो उलताए से सम्यक आजबी को नहीं आता है, एक आता है मिलावट का बैपार मिलावट का बैपार पहले नहीं होता था अभी तो हर चीज में मिलावट है मसाले में, दूद में, घी में, चीनी में हर चीज में मिलावट है यह समय का आज भी के नहीं है जो लोग मिलावट का बैपार कर रहे हैं के बच्चे भी टेडे मेडे पैदा होते हैं, नशी ले और सरा भी पैदा होते हैं एक है आज के समय में जुए का बैपार, पहले ये जुआ घर कैशिरो नहीं हुआ करते थे, थोड़ा बाद जुआ कही नाम कश्ट होगा और आपके दुख कभी जाएंगे नहीं फिर आता है सम्यक समाधी सम्यक समाधी में आता है सम्मा व्यायमो और सम्मा सती सम्मा व्यायमो और सम्मा सती यानि समाधी का जो मतलब है सम्माधी का मतलब है सम और धारना यानि कि सम्ता के साथ में जो धारन करते हैं उसको समाधी बोलते है कोई वेक्ति अगर समाधी लगाता है इसका मतलब वो शांती से सम्ता से धारन करके बैठा हुआ है तो वो समाधी उसकी हो गई समाधी में इसमें सबसे पहले आता है सम्मा वायामो या सम्मेक वायाम राइट एफर्ट यानि कि आपने कोसिस करनी है राइट एफर्ट करना है सम्मेक समाधी के लिए तो करना क्या है आपने बैठ गए आप और बैठने के बाद में आपने कहा कि मैं क्या वायाम करूँ कौन सा वायाम में करूँ कौन सी एक्साइज करूँ क्योंकि इसमें एफर्ट करना है तो यहाँ एफर्ट सरीर का नहीं करना है यहाँ एफर्ट जो करना है वो माइंड का करना है मन का करना है कैसे करना है आपके मन में जितने बुरे विचार विक्सित हो चुके हैं सबसे पहले तो वो आपको निकाल ले है फिर वो निकाल के आपने दरवाजा बंद करना है कि अब वो बुरे विचार नहीं आने चाहिए फिर जितने आपके सही विचार है जो जैसे अच्छे विचार है उनको रोकना है और सही विचारों को निकालना है और जो सही विचार आपके हैं उनको बढ़ाना है और जो सही विचार नहीं है आपके पास वो पैदा करने है यानि कि जो आपका बुरे विचार मन में है बुरे मन में सबसे पहले तो वो निकालने है उनकी सफाई करनी है फिर वो दर्वाजा बंद करना है उनको आने नहीं देना है उसके बाद आपने जो आपके सही सही विचार है जो सही चीज़ें आपके मन में जो अच्छी हैं अच्छायां हैं, उनको आपने बढ़ाना है और जो नहीं उनको पैदा करना है यह है सम्मावायम या सम्मावायमू तो सम्मावायमू या सम्मावायम या राइट एफ़ट इसी बात का है और यह बड़ा मुश्किल काम है क्योंकि जब समादी में आदमी बैठता है तो समादी में उसको ख्याल आता है तो वो सम्मक की बजाए असम्मक वायामों में चला जाता है असम्मक वायामों में चला जाता है वो क्रोध में, सुरा में, सुंदरी में, कामवासना में, चोरी में, डकैती में उसके मन में यही घुंता रहता है उसको निकालनी के बजाए और बढ़ा लेता है तो ये फिर सम्यक नहीं होगा असम्यक हो जाएगा इसलिए जो effort है जो mind करना है वो करना है कि आपके मन से जितने बुरी चीज़े हैं वो सब निकालनी है अच्छी रोकनी है फिर समाधी में आता है सम्मा सती सम्मा सती एक कमाल की चीज़े है क्योंकि सारा जो भगवान बुद्ध का जितनी सिक्षा है वो सती सब्द पर रुकी हुई है महा सती पठाना आप जानते होंगे और जो सती सावित्रियां होती है जो सती ओरते होती है और सती जगे जगे सती की देवी और सती का मंदर मिलता है और जगे जगे सती मान लोग मिलते हैं और बलकर सती से ही जो सब्द बना हुआ है वो सितारा बना हुआ है और सितारा से ही तारा देवी बनी हुई है और सतारा नाम की एक जगे भी महाराष्ट के अंदर है यानि ये सती, सतारा, इस्मरती ये इतने पिर्मुक नाम रहे हैं कि ये सब सती से बने हुए है सती क्या क्या मतलब है सती का मतलब आज तो इस्मरती बोलते हैं यादगार बोलते हैं यादगार नहीं है basically सम्मासती या सम्मा इसम्रती या right awakening right awakening का मतलब है right mindfulness यानि कि आपकी सही जागरती सही जागरन सही जागना सही देखना ये है सम्मासती इसको कैसे देखेंगे इसको जानने के लिए ये चार प्रिकार गी होती है एक तो होती है आना पाना सती आना पाना सती के अंदर पेसिकली पहले ये समझाएं कि सती है क्या सती जो होती है वो बोलते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं और जो हमारे सेंसिस में आ रहा है जैसे हम कोई सीन देख रहे हैं सामने एक सीन चला है पिचर के अंदर उस पिचर के अंदर किसी ने किसी को चाकू मारा तो चाकू मानने का हमने सीन देखा चाकू मानने का हिंसा का सीन हमने देखा हिंसा के सीन में हमें ये देखना है कि ये जो काम हुआ है हमारे मन पे किस प्रकार प्रभाब डाला है पाप का या पुन्य का या हमने कहीं पे देखा कि कोई व्यक्ती हमसे रिस्वत मांग रहा है या हम किसी को रिस्वत देख रहे हैं तो उसमें हमें यह देखना है कि पाप कितना हो रहा है और पुन्य कितना हो रहा है हमारे मन को कितना पता चल ला है या हम कोई ऐसा काम कर रहे हैं शराप पीने का नसा करने का या हिंसा करने का तो अपने मन पर देखते हैं कि पाप कितना है और पुन्य कितना है अगर हम ये जानगाई रखते हैं कि जो काम हम कर रहे हैं उसे पाप कितना आ रहा है पुर्न कितना आ रहा है तो इसको सती बोलते हैं यानि कि हम जागरूख हैं अवेकन हैं हम देख रहे हैं कि हमारे करम का हमारे उपर क्या प्रभाब पड़ रहा है चार प्रकार से इसको देखते हैं एक देखते हैं इसको आना पाना सती आना पाना सती का मतलब है कि हम अपने सांस की गती को देखते हैं कि सांस की गती हमारी उपर नीचे कितनी हुई जैसे हम को गलत काम करते हैं वैसे हमारा सांस एबनॉर्मल हो जाता है उपर नीचे होता है इसको बोते हैं आना पाना सती यानि कि सांस के आने जाने की गती में चेंज तो नहीं हुआ है दूसरा देखते हैं काया गत सती यानि कि हमारे सरीर पर क्या फरक पड़ा है कोई काम हमने किया सामने किया अच्छा या बुरा तो हमारे सरी को देखते हैं कि क्या फ्रक पड़ रहा है सरीर शान्त है या कुछ बदल लगया अच्छा लग रहा है या खराब लग रहा है एक होता है वेदना नूसती वेदनानु सती का मतलब है कि जब हम कोई अच्छा या गलत काम कर रहे हैं तो हम चेक करते हैं कि हमारे सरी में जो वेदनाई उठ रही हैं वो खुशी की आ रही है या दुख की आ रही है या डर की आ रही है या करोध की आ रही है या चिंता की आ रही है पैसी वेदनाय आ रही है यह हम चेक करते हैं और एक देखते हैं हम धम्मानु सती धम्मानु सती का मतलब है कि जो हमारे अंदर रिस्से में जो सरीर में चला है उसका धम कैसा है गरम है, ठंडा है, गीला है, मोटा है, पतला है यह सारी जो सतियां है इसकी जानकारी ऐसे नहीं आती यह आती है, जह आप व्यपस्ना साध्माně जाएंगे और बैठेंगे ठोड़ी बाज सब अज आ जाती है मगर व्यपस्ना साध्मान तो जहां माश्टरी सीख जाते हैं माश्ट्री करके आ जाते हैं वहाँ तो आपको सब पता चल जाएगा तो ये है सम्मा सती सम्मा सती और सम्मा वाया मो समाधी के समाधी लगने के पहरे दों है यानि कि जो व्यक्ति इन दोनों को करेगा वो समाधी में लगेगा तो हमारा साथ जो छटा है वो आता है सम्मा समाधी समाधी का कोई Sanskrit word नहीं है समाधी पाली में भी समाधी है और Sanskrit भासा में समाधी है यानि जो समता में जो अधिष्टित रहता है जो अधिठान करता है जो समता में रहता है जो समता को धर्ण करता है जो समता धर्ण करके आया हुआ है जो सम्मा धर्ण करक्या होता है या सम्मा अधिगर्ण करक्या होता है उसको समाधी बोलते हैं यानि सम्मता में आपको इस्थित रहना है अधिगर्ट रहना है तो वो समाधी हो जाता है तो समाधी क्या है समाधी बेसिकली आज की भासा में कहा जाता है कि मन की एकागता को समाधी कहते हैं मगर भगवान बुद्ने तो यहां सम्यक समाधी बोला है सम्मा समाधी बोला है तो मन की एकागता खाली समाधी है मगर सम्यक नहीं है अगर कोई आदमी चोरी करने जाता है और चोरी करते करते वो एकागरता से अपने शिकार को देखता है तो वो सम्यक समादी नहीं है एकागरता तो है, समादी तो है मगर सम्यक नहीं है क्योंकि वो हानी पहुचाने वाली है तो सम्यक समादी कैसी होती है सम्यक समादी वो होती है इसमें वो ये जानता है समता से कि जो मैं ये कर रहा हूँ वो बिल्कुर ठीक ठीक कर रहा हूँ किसी की हानी के लिए नहीं है और मैं उसको जानता हूँ और देख रहा हूँ यानि कि एकागरता होनी चाहिए, सही होनी चाहिए और समान रूप से होनी चाहिए उसमें आपका कोई दुसकरम इन्वाल्ब नहीं होना चाहिए समाधी में आप बैठ गए और आप काम खराब करने के लिए बैठे हुए हैं आप करने के लिए बैटे हुए हैं, तो वो सम्मा समाधी नहीं है, अगर सम्मा समाधी होगी, तो वो आपको दुखों से मुक्ति दलाएगी, और अगर सम्मा समाधी होगी, तो वो आपके दुखों को बढ़ा देगी, आपके सुक्ष खतम कर देगी, इसकी ये सम्मा और सम्म पो सम्यक संकल्प सम्मा संकपो या सम्यक संकल्प राइट रिजॉल्ब काम कोद लाव राग देश और मोह मूर्टा काम कोद राग लोव देश और मोह मूर्टा अगर ये पांच चीजों को जो छोड़ देता है वो संकल्प ना करें मन में, यानि कि समाधी में बैठ गया समाधी में बैठने के बाद मैं वो संकल्प ले रहा है, क्या संकल्प ले रहा है मन में रिजॉल्ब कर रहा है क्या संकल्प है उसके मैं क्रोध नहीं करूँगा, मैं कोई राग नहीं करूँगा, मैं कोई देश नहीं करूँगा, मैं कोई मोह मूरता नहीं करूँगा, मैं कोई लोग नहीं करूँगा, और मैं इनसे रहित रहूँगा, इनसे मैं इंवल्ब नहीं हूँगा, ना मन से, ना वचन से, ना करम से, तो ये संकल्ब अच्छा है, और अगर संकल्ब बैठके समाधी में ये करे वहाँ मुझे चोरी करनी है वहाँ डखेदी डालनी है वहाँ मुझे खाने का समार मिलाना है वहाँ मुझे दूद में पानी मिलाना है वहाँ मुझे कमिशन लेना है वहाँ मुझे ये जमीन बेचनी है जो मेरी नहीं है, सरकार की है जहां वहां मुझे ये काम करना है वहां मुझे ये चीज़ करनी है तो वो संकल्ब ऐसम्यक हो जाएगा उसका लाव होनी के बजाए नुकसान हो जाएगा, पापकरम और बढ़ जाएगे और बीमार हो जाएगा, सरके मरेगा फिर आता है इसमें आखिरा जो है सम्मा दिट्थी सम्मा दिट्थी का मतलब है सम्यक द्रष्टी या right view यानि कि आपकी द्रष्टी है वो सम्मेक होनी चाहिए साधर्ण भासा में तो कहेंगे आपकी जो आँक है वो 6-6 होनी चाहिए यानि चस्मा लगावनी होना चाहिए आप भी दस्टी बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए मगर ये साधरन बात नहीं है सम्यक दस्टी या सम्मा दिप्ठी का मतलब है कि आपकी जो दस्टी है वो इतनी सही और इतनी बढ़िया होनी चाहिए कि आपको व्यूज का पता चल जाए कि ये सामने जो चल रहा है वो चीज कैसी है कैसी नहीं है यानि आपको देखके पता चल जाना चाहिए कि ये पाप में है या पुर्णे में है इसमें पाप हो रहा है या पुर्णे में हो रहा है यह दर्ष्टी का आपको पता चल जाना चाहिए कि यह जो चिल रही है चीज़ें यह कैसे है किसी को देखना यहां सम्मेक दर्ष्टी नहीं है उसको महसूस करना यह सम्मेक दर्ष्टी है इसके तीन पार्ट है बिसीकली तीन पार्ट इसली है क्योंकि इसे सम्मेक दिश्टी जो आती है वो प्रग्या से आती है प्रग्या का पार्ट है पैया का पार्ट है पैया में सहिल ये जो सम्मा संकल्प है और जो सम्मा दिप्ठी है वो दो पार्ट आते हैं लास्ट रिष्ट में जो आता है वो प्रग्या का पार्ट है और प्रग्या तीन प्रिकार की होती है एक होती है सोत में यानि सोत में कर गया यानि प्रग्या को बोलते हैं समझ और सोत में का मतलब है कि आपने कहीं पड़ा किसी सोत से आई हुई है कहीं सुन के आई हुई है कि इसी सोट से आई हुई है जो जानकारी उसको बोलते हैं वो आपके अनुभब पे खरी नहीं उतरती वो आपने चिंतरम नहीं किया कहीं से आपने टेली विजिन पर सुन लिया और कोई बात आपने सुन ली और आपने उस पे एक्ट करना सूर कर दिया वो जानकारी आपकी नह तो पहले वो जानकारी आप लोगे तो वो सोत हो गया, वो सोत में ही जानकारी है, सोत में ही प्रग्या है, सोत में समझ है, सोत आया है, टीवी वाले ने बताया है, फिर आप उसको चिंतन में ही प्रग्या में बदलोगे, चिंतन में ही प्रग्या क्या होती है, कि आप उसको अ या नहीं थी, या अभी जो बात बोली है वो सच है या नहीं है, वो सारा analysis करोगे, उस पर सपर चिंतन करोगे पचास लोगों से पुछोगे, सब की हिष्टी जानोगे चिंतन में ही प्रग्या आपको बताएगी कि ये चीज ठीक है या खराब है जो टीवी वाले ने बोली है मगर चिंतन में ही प्रग्या भी जूटी हो सकती है आपको पचास आदमी कह सकते हैं कि टीवी वाले ने जो बोलाएगो ठीक है आपको अख़वार कह सकता है टीवी वाले ने पर हमारे मन पर क्या प्रभाप्रगा है आपका मन बता देगा कि यह जोट बोला है या सच बोला है या यह खराब है या उसको बोलते हैं भाव में प्रग्या तो यह जो भाव में प्रग्या है यह है बिसिकली सम्मा दिठ्ठी सम्माध्रेश्टी इस अनुभब से हमें पता चलता है सरीर के अनुभब से कि यह चीज खराब है और यह चीज अच्छी है और यह छोटे से बच्चे में भी होती है छोटा सा बच्चा अगर किसी वेक्टिव को देखता है और उसके चैरे की vibration उसके लिए अच्छी है या खराब है कोई करकस आवाज में बोलता है तो बच्चा रो पड़ता है, कोई मीठी आवाज में बोलता है तो बच्चा खुश होके उसके पास चला जाता है उसका भाव बता देता है उसका experience बता देता है, उसका मन बता देता है कि ये ठीक है या ये खराब है इसने सबसे महत्पूर इसके अंदर है सम्मा दिट्टी और सम्मा दिट्टी में भी जो सबसे important है वो है भाव मैं प्रग्या यानि जो आपने experience से अपनी जानकारी से जो समझ है जो आपने अनुभग की है जो आपके अनुभग प्रग्या वो वाली प्रग्या ये जो आठ मार्ग हैं ये जो आठ चीजे हैं ये आपको निपान की पत तक भी ले जाता है ये सुख प्राप करने का मार्ग है दुखों को दूर करने का मार्ग है ये मार्ग दुख से आरंब होता है कि दुख क्या है इसका कारण क्या है निवारण क्या है और उसके दुख का निवारण का मार्ग क्या है और मार्ग पे चलते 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 आपको मुख प्राफ हो जाता है अमर्त प्राफ हो जाता है आपके दुख चले जाते हैं आपको सुख आ जाता है इसलिए ये जो मार्ग है ये सारे जितना भी भवान बुद्ध की जो थोरी है या मिवान सा है या जो परियत्ती है या जो पत्टी-पत्ती है या जो पैक्टिकल है ये मार्ग सारा उनको बताता है ये मार्ग उन्होंने वहां बताया रास्ता उसके बाद वहां पर छे आरत हो गे वो भी आरत हो गे और भी वहां पर आये उन्होंने सीखा वहां पर साथा बन गया यानि साथ लोगों का गुरुप बन गया 60 लोग पिर वहाँ से संग बन गए उनका चला और उसके बाद उन्होंने पूरी दुनिया में धमको फिलाना सुरू किया भगवान बुद्ध 45 साल तक यही बात को अलग अलग तरीके से समझाते रहे सील समाधी पईया सील समाधी पईया इसमें जो परियती है और पटी पटी है उसमें थोड़ा सा अंतर है जब किताब में पढ़ाते हैं आपको तो किताब में सबसे पहले आपको पढ़ाते है लुद्धी संकुपो वाचा कमंत आजिवो वायमो सती और समाधी और जब पटी-पती यानि के जब आपको सिखाते हैं तो सिखाने सबसे पहले आपको वाचा, कमंतंग, आजिवीको, वायामो, सती, समाधी, संकपो और दिप्थी यानि के पढ़ाने में और सिखाने में थोड़ा सा करम बदल जाता है भगवान बुद्र चुंकि इसको बताते भी थे और पढ़ाते भी थे इसलिए और ये जो अट सिल मार्ग है, जो ये अटंग मार्ग है, जो सिल समाधी का मार्ग है ये जो आठठंगिक मार्ग है या जो आठठंगिक मार्ग है या जो अट वक्र है या एटफोल्ड पात है इसकी खास बात है कि इसे दस बिमारियां पूरी जड़ से खतम हो जाती हैं दस बिमारी हिंसा, चोरी, वैबचार, जूँट, चुगली, कटू या कटोर वचन, बकवाज, लोग और क्रोध ये दस बुराईयां हमेशा के लिए खतम हो जाती हैं ये जो दस अंग हैं दसानन हैं ये हमेशा के लिए मारे जाते हैं खतम हो जाते हैं जो एटफोल्ड पात क ये पूरी दुनिया में बड़ा फेमस है जो भी आपको पढ़ाएगा ये ही पढ़ाएगा धम्चक पवतन की आपको बहुत-बहुत बधाईया हैं मंगल कामना हैं आप धम्चक पवतन वारे दिन अपने जितने भी गुरू हैं जितने भी आपके टीचर हैं उन सब को बध आईयां दें और भगवान बुद्ध के जितनी भिक्कु हैं और जितनी भिक्कुणू हैं उन सबके फोटो गरा लगाएं उनके वाटसप पे भेजें उनको धन्यवाद दें कि अब आप पढ़ाते हैं जीवना आपने लगाया है इससे हम आपका अभारी हैं बहुत-बहुत म इसको मनाएं ये इसवार पांच जुडाई को 2020 में पढ़ रहा है और पांच जुलाई को ही मेरा जनंद नवीस वार पढ़ रहा है धन्यवाद दें आप सभी से ये निविदन हैं कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी प अपनी नाव से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिस्ट लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान गुद्द का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सल्भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद गतंशरनं गच्छामे धंवन शरनं गच्छामे संघंशरनं गच्छामे धंशरनं गच्छामे धंवन शरनं गच्छामे संघंशरनं गच्छामे धंवन शरनं गच्छामे धंवन शरनं गच्छामे धंवन शरनं गच्छामे